Good morning students RAMRAJI inter college Narayanpur Pithampur की ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी ट्वेल्थ के स्टूडेंट का स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने डिस्कस किया था रिप्रोडक्ट रिप्रोडक्शन इन प्लांट के बारे में। तो आज हम देखिए डिस्कस करने जा रहे हैं male reproductive organ of a flower. मतलब कि एक फ्लावर फ्लावर तो आप जानते होंगे, मतलब कि फूल आप देखते भी होंगे हर जगह, काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं ये, और इन्हीं में मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं, दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाए जाते हैं, जिनके माध्यम से रिप्रोडक्शन होता है और न्यू बेबी प्लांट जनरेट होता है। देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल आपको दिख रहे होंगे, और इन्हीं फ्लावर में ही मेल और फीमेल दोनों पार्ट पाए जाते हैं। और ये फ्लावर मतलब अगर ना हो तो मेरे ख्याल से रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है। इसके साथ ही साथ इसमें फ्लावर को बनाने के लिए एक फ्लोरिजेन नाम का हार्मोन भी उत्तरदायी होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। तो चलिए बात करते हैं हम मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक की। जैसे देखो यहाँ पे फ्लावर एक फ्लोरल बर्ड दिखाया गया था। अब इसमें क्या है कि development of floral primordium. Primordium आप जानते होंगे कि प्राइमरी जो सेल स्ट्रक्चर क्रिएट होता है वो प्राइमोर्डियम कहलाता है। अब देखिए क्या है कि सॉलिटरी फ्लोरल बर्ड है और मल्टीपल फ्लोरल बर्ड है, मतलब कि अगर एक ही फ्लोरल बर्ड दिखेगा या तो उसे हम सॉलिटरी बोलेंगे, अगर बहुत ज़्यादा देखेंगे तो मल्टीपल बोलेंगे, मतलब उस पर कई रहेंगे। तो इस तरह से हम आगे चलते हैं। देखिए ये जो है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दोनों को हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, जिसको हमने स्कैन करके दिखाया है, ये पार्ट थैलेमस कहलाता है। मतलब कि जहाँ से मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जुड़े हुए होते हैं उसके नीचे एक फूला हुआ पार्ट हो जाए, इसे थैलेमस कहते हैं। ऊपर देखिए एंड्रोसियम और नीचे गाइनोसियम आपको दिखाया जा रहा है, कैलिक्स दिखाया जा रहे हैं। और ये एंड्रोसियम जो होता है मेल पार्ट होता है। फिर देखिए ऊपर कोरोला एकदम दिखाया गया है, पंखुड़ियाँ जो होती हैं, है ना। तो कैलिक्स मतलब कि कोरोला के बाद, और इन दोनों को पेरियंथ कहा जाता है, मतलब पेरियंथ से जुड़े हुए होते हैं, इसलिए हम इनको पेरियंथ भी बोल सकते हैं। मतलब कि ये गाइनोसियम है, देखिए गाइनोसियम मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, और ये पिस्टिल भी कह सकते हैं हम इसको। इसके साथ साथ इनमें एंड्रोसियम जो होता है वो मेल पार्ट होता है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, जिसे हम स्टेमन बोलते हैं। और पिस्टिल मतलब जायांग, स्टेमन मतलब पुंकेसर। देखिए यहाँ पे आप स्टेमन देख सकते हैं, कई फ्लावर के स्टेमन आप देख सकते हैं, इनको हम स्टेमन बोलते हैं। ये जो होते हैं मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं किसी भी फ्लावर के।
तो स्टेमन के पार्ट कौन कौन से होते हैं इस पे डिस्कस कर देंगे। फिलामेंट और एंथर दो मेन पार्ट होते हैं, मैंने कई दिन आपको बताया, आज फिर रिपीट कर रहा हूँ कि फिलामेंट और एंथर ये दो पार्ट जो होते हैं वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। इसके अलावा जो पेटल्स ये सब जो है कुछ एक्सेसरी होते हैं। देखिए एंथर क्या होता है कि टू लोब, देखो दोनों लोब आपको दिखाए गए एंथर के, इसके अंदर ये thecus of an anther lobe, anther lobe के थीकस मतलब कि ये जो टू लोब में डिवाइड है ना, आप देख सकते हो यहाँ पे टेट्रागोनल स्ट्रक्चर इसका होता है। टेट्रागोनल मतलब चतुष्फलक। देखिए यहाँ पे जो टू लोब में ये डिवाइड है ना, वहाँ पे एक लोब में दो दो पार्ट आपको दिखाया, दिखा, दिखाया गया है, जिसे हम माइक्रोस्पोरेंजियम बोलते हैं। इन माइक्रोस्पोरेंजियम में क्या होता है कि माइक्रोस्पोर ऐसा ही स्ट्रक्चर आपको डायग्राम बना के भी बताया गया था और कई बार मैंने ये चीज़ रिपीट किया है। ये क्या है कि layer of a young anther, एक यंग एंथर जो होता है ना उसमें कौन-कौन से लेयर पाए जाते हैं। देखो एपिडर्मिस पाया जाता है सबसे बाहर, फिर एंडोथेसियम, फिर मिडिल लेयर, फिर टेप्टम। ये मैंने इसके पहले वाली क्लास में भी बताया था, आज फिर बता रहा हूँ कि इसमें कौन-कौन से लेयर होते हैं। फिर आप देख रहे होंगे स्पोरोजेनस टिश्यूज पाए जाते हैं और स्पोरोजेनस टिश्यूज से स्पोर जो होते हैं, माइक्रोस्पोर जो होते हैं वो न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि epidermis, endothecium, middle layer, microsporangium, tapetum, ये सब लेयर पाए जाते हैं इसमें। किसमें पाए जाते हैं? पोलन ग्रेन में। अब देखो यहाँ पे डाइसेंस कैसे होता है, मतलब कि ये फटता है। देखो किस तरह से ये जो आ, मतलब आपका पोलन सैक होता है ना वो रप्चर होता है और रप्चर होने के बाद वहाँ से पोलन ग्रेन बाहर निकल आते हैं। अब देखिए ये माइक्रोस्कोपिक व्यू अगर हम देखें टेप्टल सेल की, तो टेप्टल सेल में आपको दिखेगा बाई न्यूक्लिएट सेल दिखेंगे, मतलब कि द्विकेंद्रीय कोशिकाएं दिखेंगी। तो बाई न्यूक्लिएट सेल तो खैर वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो डिवीजन होता रहता है ना। देखिए।